Hello dear students, आप स्वागत करता हूँ एक बार फिर से एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि school of eminence और मेरिटोरियस स्कूल का जो रिजल्ट है वो कब आएगा। तो आप सभी के काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं या फिर क्यूरीज हैं कि जो school of eminence और मेरिटोरियस का जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा। तो आज के इस वीडियो में इसके रिजल्ट के बारे में हम आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करने वाले हैं, क्या अपडेट है उसके बारे में बताएंगे। तो आपकी तरफ से कुछ पूछा गया है कि जो रिज़ल्ट है वो डिले क्यों है या अभी तक क्यों नहीं आया। तो देखिए, कोई भी रिज़ल्ट होता है उसमें एक प्रोसीजर होता है, उस प्रोसीजर के बाद ही आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर किया जाता है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब आपका एग्ज़ाम हुआ था तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि उसकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो जारी की जाती है, तो डिपार्टमेंट की तरफ से वो जारी कर दी गई थी। बाद में उस आंसर की पर जो ऑब्जेक्शंस हैं वो मंगवाए जाती हैं, जिससे कि अगर किसी स्टूडेंट्स को लगता है कि उस आंसर की में जो आंसर है उसके अकॉर्डिंग सही है पर डिपार्टमेंट की तरफ से जो आंसर की है उसमें आंसर जो है वो गलत है, तो वो ऑब्जेक्शन जो है वो मांगी जाती हैं। तो इस बार काफ़ी सारे टेन क्वेश्चंस की ऑब्जेक्शन जो है लगभग मांगी गई थी। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको लगता था कि जो आंसर की में कुछ क्वेश्चंस हैं वो गलत हैं, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की तरफ से ऑब्जेक्शन जो है वो डाल दी गई हैं। अब डिपार्टमेंट की तरफ से उन ऑब्जेक्शंस के जो क्वेश्चन के आंसर है उनको चेक किया जाएगा और उसके बाद जो आंसर की है उसको रिवाइज़ किया जाएगा। जब आपकी आंसर की रिवाइज़ हो जाएगी तो उसके बाद आपका जो रिज़ल्ट है वो लगभग तैयार हो होगा, यानी कि रिवाइज आंसर की के बाद जो भी आपकी प्रॉपर आंसर की होगी वो रिवाइज़ की जाएगी। तब उसमें क्या होगा कि अगर डिपार्टमेंट को लगता है कि उनका जो आंसर है वो सही है और आपकी तरफ से जो आंसर भेजा गया है उसका प्रूफ भेजा गया है वो भी सही है, यानी कि आपकी तरफ से जो आंसर भेजा गया है वो डी है और डिपार्टमेंट की तरफ से जो आंसर है वो बी है, तो अगर दोनों में आ, कुछ लगता है कि दोनों ही सही हो सकते हैं तो दोनों के जो नंबर हैं वो एज ए ग्रेस मार्क जो है वो स्टूडेंट को दिए जाते हैं, सभी स्टूडेंट को दिए जाते हैं। उस क्वेश्चन के आंसर के जो नंबर है वो सबको मिल जाते हैं। तो मान लीजिए जैसे आपके आंसर की के अकॉर्डिंग हंड्रेड बनते हैं तो फिर वो एक नंबर जो है वो सभी को दे दिया जाता है कि जो आपका भी आंसर सही है और डिपार्टमेंट का भी आंसर सही है, एज ए प्रूफ जो आपने भेजा है और डिपार्टमेंट का जो अपना आंसर है। अगर आपका ऑब्जेक्शन जो है वो सही नहीं है या आपकी तरफ से जो प्रूफ भेजा गया है वो सही नहीं, डिपार्टमेंट का ही सही है, तो आपको जो ऑब्जेक्शन है वो गलत हो जाता है और डिपार्टमेंट की तरफ से ही जो आंसर की है उसके अकॉर्डिंग ही जो नंबर है वो दिया जाता है। उसके बाद क्या होता है कि जब आपका सारा कुछ प्रोसेस हो जाएगा उसके बाद मेरिट लिस्ट बनती है। तो मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी, जो भी आपका रिजल्ट होगा वो कंक्लूड किया कंक्लूजन किया जाएगा। उसके बाद तो जैसे फॉर एग्जांपल 1000 स्टूडेंट है तो 1000 स्टूडेंट के नाम आएंगे, उनके आगे उनके जो नंबर है वो आ जाएंगे। तो इस तरह आपका जो रिजल्ट है वो तैयार किया जाएगा। उसके बाद देखा जाएगा कि आपके जो सब्जेक्ट वाइज नंबर हैं, सब्जेक्ट वाइज नंबर देखे जाएंगे। आपके जो सब्जेक्ट हैं उसमें आपको जितने नंबर चाहिए, 35% नंबर चाहिए, क्या वो आप एलिजिबल हैं? अगर वो सारे चेक किए जाएंगे उसके बाद आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया जाएगा, एलिजिबल किया जाएगा। अगर किसी सब्जेक्ट में आपके 35% से नंबर कम है तो आप नॉट एलिजिबल, वहाँ पे आपका जो रिजल्ट के ऑप्शन पे नॉट एलिजिबल आ जाएगा या डिस्क्वालीफाई आ जाएगा। और अगर आपके सभी सब्जेक्ट में नंबर क्लियर हैं तो आपका जो टोटल है वो किया जाएगा और उसमें आपको एलिजिबल किया जाएगा और वो आपके जो टोटल नंबर है वो बताए जाएंगे। तो इस तरह डिपार्टमेंट की तरफ से जो मेरिट लिस्ट है वो तैयार की जाएगी, रिजल्ट जो है वो तैयार किया जाएगा। अब देखना होगा कि पहले रिजल्ट आता है उसके बाद मेरिट लिस्ट आती है या फिर डिपार्टमेंट की तरफ से डायरेक्ट मेरिट लिस्ट ही डिक्लेयर की जाती है। तो रिज़ल्ट में क्या आता है कि रिज़ल्ट में सभी स्टूडेंट्स के नाम दिए जाते हैं। तो जैसे मान लीजिए आपके जो रोल नंबर है उसके अकॉर्डिंग सभी के नाम होंगे, उनके आगे उनका जो रिजल्ट है वो दिया जाएगा। मान लीजिए 1 लाख स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है तो उन सभी का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया जाएगा और उसके आगे एलिजिबल नॉट एलिजिबल जितने नंबर है वो दिया जाएगा। बट जो मेरिट लिस्ट होती है, मेरिट लिस्ट में क्या होता है कि जो स्टूडेंट एलिजिबल होते हैं उनका नाम जो है वो मेरिट लिस्ट में भेजा जाता है कि ये स्टूडेंट क्वालिफाइड हो चुके हैं और इनका नाम जो है वो एडमिशन के लिए एलिजिबल है। तो इस तरह रिजल्ट और मेरिट लिस्ट अलग अलग होती है। तो पहले क्या होता था कि मेरिटोरियस स्कूल का जो रिजल्ट या मेरिट लिस्ट अलग बनती थी और school of eminence की जो रिजल्ट है और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट वाइज जो मेरिट लिस्ट है वो बनती थी। अब इस बार कंबाइंड एंट्रेंस एग्जाम लिया गया है तो अब उसके अकॉर्डिंग डिपार्टमेंट की तरफ से आ, किस तरह से जो मेरिट लिस्ट है या रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाता है ये देखना होगा, क्योंकि ये नया प्रोसेस है, इस बार नई चीज़ जो है वो इम्प्लीमेंट की गई है डिपार्टमेंट की तरफ से। तो इसलिए इस प्रोसेस को करने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि अगर एक बार जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी गई या रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया उसमें बाद में कोई चेंज नहीं होती है। तो इसलिए डिपार्टमेंट की तरफ से पूरा डाटा जो है वो कंसोलिडेट किया जाता है, रिजल्ट तैयार किया जाता है, उसके बाद ही जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया जाता है। तो इसलिए आप सभी प्लीज़ पेशेंस रखिए। जो आपका रिजल्ट है, ऑब्जेक्शन जो Answer Key आती है उसके बाद ऑब्जेक्शन मांगी गई थी, 6 अप्रैल लास्ट डेट थी, तो 6 अप्रैल से लगभग आप 10-15 दिन का एस्टिमेट लगा के चलिए तो आपका जो रिजल्ट है वो 20 अप्रैल से पहले या 20-25 अप्रैल तक जो है वो डिक्लेयर किया जा सकता है। बट अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ तो पिछले साल जो भी आपके एग्ज़ाम होते थे तो उसका जो रिजल्ट होता था वो काफ़ी लेट आता था, लगभग एक मंथ लग जाता था। बट इस बार डिपार्टमेंट की तरफ से क्योंकि school of eminence की जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं, जो नॉन बोर्ड की क्लासेस हैं सभी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो इसलिए डिपार्टमेंट की तरफ से इस बार कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द जो मेरिटोरियस स्कूल और school of eminence का रिजल्ट डिक्लेयर करके उनकी जो क्लासेस हैं वो छुट्टियों से पहले यानी कि मई मंथ में स्टार्ट कर दी जाएँ। तो इसलिए आपका जो रिजल्ट है वो जल्दी डिक्लेयर किया जा सकता है। तो जस्ट आप वेट कीजिए। बाकी ऑफिशियल कोई अपडेट आती है, ऑफिशियल यानी कि एस की तरफ से ये जो रिजल्ट है डिक्लेयर किया जाएगा, उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल डेट आती है या फिर हमें कुछ और सोर्सेज से पता चलता है कि आपका जो रिजल्ट है किस फिक्स डेट को आ सकता है, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो फिलहाल जो रिज़ल्ट है उसको प्रिपेयर होने में, रेडी होने में या फिर सारा डाटा कंसोलिडेट होने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए आपका जो रिजल्ट है वो 10 से 15 दिन का समय लग जाता है। बट अगर आ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि school of eminence का अलग होता था और मेरिटोरियस का अलग होता था, तो लास्ट ईयर जो school of eminence का एग्ज़ाम भी पहले हुआ था उनका रिजल्ट भी पहले आया था, मेरिटोरियस स्कूल का एग्ज़ाम भी बाद में हुआ था और रिजल्ट भी बाद में आया था। बट इस बार दोनों का रिजल्ट और एग्ज़ाम इकट्ठे हुआ है, एग्ज़ाम इकट्ठे हुए थे, रिजल्ट भी इकट्ठे ही आएगा। तो इस बार पिछली बार मैं बात करूँ तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट थे उन्होंने school of eminence में एडमिशन ले ली थी और बाद में जब मेरिटोरियस की काउंसलिंग हुई तो वो school of eminence छोड़ के मेरिटोरियस स्कूल में चले गए। तो जिससे कि school of eminence में कुछ स्टूडेंट जो वेटिंग में थे उनको भी चांस नहीं मिला और उनकी जो सीट थी वो भी आ, कह लीजिए कि जैसे एडमिशन पहले ले ली, रिजर्व कर ली, सब कुछ कर लिया और उसके बाद छोड़ दी और स्कूल की तरफ से भी जो बच्चों की सीटें थी वो भी कम हो गई। इसलिए इस बार एंट्रेंस एग्ज़ाम इसीलिए गया लिया गया है ज्वाइन, ताकि school of eminence में जो जाना चाहते हैं वो वहीं पर रहेंगे, जो मेरिटोरियस में जाना चाहते हैं वो वहीं पर रहेंगे, कोई क्लैश नहीं रहेगा। बाकी आप सब वेट कीजिए, तो जैसे मुझे अपडेट पता चलेगी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सारी चीज़ें जो है वो गाइड कर दूंगा। और भी इंफॉर्मेशन वाली वीडियो जो है वो हम आपके लिए लाते रहेंगे जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता है या फिर आपकी जो एडमिशन है वो नहीं हो जाती है। तो मैंने school of eminence और मेरिटोरियस के रिगार्डिंग दोनों में क्या डिफरेंस है वो अलग से एक वीडियो तैयार कर दी है, अगर आपने नहीं देखी तो प्लीज़ देख लीजिएगा। और जो school of eminence और मेरिटोरियस के रिजल्ट के बारे में मैंने गूगल फॉर्म फिल करवाया था, तो एक मैंने एक हज़ार इकतीस स्टूडेंट ने जब फॉर्म फिल किया था तो उसके रिगार्डिंग आपको Provisional Merit List जो है वो अपलोड कर दी थी। तो अब काफ़ी सारे उससे भी थोड़े ज़्यादा जो स्टूडेंट हैं, जैसे पाँच छः सौ और स्टूडेंट ने फॉर्म जो है वो फिल कर दिया है। तो कल यानी कि तेरह अप्रैल को मैं जो आपकी Provisional Merit List है जिन्होंने गूगल फॉर्म फिल किया है उनका जो रिजल्ट है वो अपडेट कर दूंगा। तो अभी भी अगर आप वीडियो देख रहे हैं और फॉर्म फिल नहीं किया है तो लिंक दिया हुआ है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आपको गूगल फॉर्म जो है वो मिल जाएगा, वो फिल कर दीजिए आप नाइन्थ इलेवंथ जो भी क्लास में हैं आप। तो कल आपको जो रिजल्ट है वो मैं डिक्लेयर अपडेट कर दूंगा। उसके बाद वो जो गूगल फॉर्म की फाइल है वो मैं लॉक कर दूंगा, फिर कोई भी उसको फिल नहीं कर पाएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में यही अपडेट थी, जल्दी मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट नई और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।